छत्तीसगढ़ में सत्ता सरकार गंवाने के बाद अब कांग्रेस के लिए लोकसभा चुनाव एक बड़ी परीक्षा है। यही वजह है कि विधानसभा की हार को भूलकर कांग्रेस अब लोकसभा चुनाव के लिए एकजुट होने पर जोर दे रही है। लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस को लेकर काउंटडाउन शुरू हो गया है। ऐसे में कांग्रेस भी छत्तीसगढ़ की ग्यारह लोकसभा सीटें जीतने के लिए जोर लगा रही है। नमस्कार, जय जोहार, मैं हूं आपके साथ पूजा शर्मा और आप देख रहे हैं chhattisgarh tak. आज हम अपनी स्पेशल सीरीज गढ़ के दावेदार में बात करेंगे रायगढ़ लोकसभा सीट की। ये वो सीट है जहां से छत्तीसगढ़ के दो मुख्यमंत्री चुनाव जीतकर संसद पहुंचे। अपनी रिपोर्ट में हम आपको रायगढ़ लोकसभा सीट का समीकरण बताएंगे। लोकसभा सीट आदिवासी वर्ग के लिए आरक्षित है। वैसे तो रायगढ़ लोकसभा सीट को बीजेपी की परंपरागत सीट मानी जाती है, लेकिन इसके पीछे भी बड़ा कारण ये है कि राज्य बनने के बाद से ही इस सीट पर बीजेपी का कब्जा रहा है। इस लोकसभा सीट पर कांग्रेस को इंतजार करना पड़ रहा है। इतिहास पर नजर डालें तो उन्नीस सौ बासठ में पहली बार इस सीट का गठन हुआ, जहां से राम राज्य परिषद की तरफ से विजय भूषण सिंहदेव चुनाव जीतकर लोकसभा पहुंचे थे। उसके बाद से इस सीट पर राज परिवार का दबदबा रहा, लेकिन उन्नीस सौ छिहत्तर में जनता पार्टी के नारायणी साय ने राज परिवार का ये दबदबा तोड़कर चुनाव जीत लिया। इसके बाद उन्नीस सौ अस्सी और उन्नीस सौ चौरासी में सारंगढ़ के राजकुमार और कांग्रेस प्रत्याशी पुष्पा सिंह यहां से दो बार लगातार जीती। इसके बाद साल उन्नीस सौ नवासी में बीजेपी के नंद कुमार साय ने यहां जीत हासिल की। वहीं रायगढ़ लोकसभा सीट से छत्तीसगढ़ के पहले मुख्यमंत्री अजीत जोगी भी चुनाव जीत चुके हैं। अजीत जोगी रायगढ़ से उन्नीस सौ अंठानवे में लोकसभा चुनाव जीतकर सांसद बने, लेकिन इसके बाद उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर अब तक इस सीट पर भाजपा का कब्जा रहा है। इसके बाद उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर दो हज़ार उन्नीस तक लगातार बीस साल तक छत्तीसगढ़ के मौजूदा मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय सांसद रहे। दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में प्रदेश के सभी लोकसभा सांसदों के टिकट काटे गए थे। इसी कड़ी में बीजेपी ने विष्णुदेव साय की जगह गोमती साय को प्रत्याशी बनाया। गोमती ने दो लाख से भी अधिक वोटों से चुनाव जीतकर बीजेपी का भरोसा बरकरार रखा। बीजेपी के अभेद किले को ध्वस्त करने के लिए कांग्रेस इस सीट पर बड़ी रणनीति बनाकर प्रत्याशियों के नाम पर मंथन कर रही है। कांग्रेस के प्रबल दावेदारों में laljeet singh rathiya, दयाराम ध्रुवे और मेनका सिंह का नाम सामने आ रहा है। लालजीत राठिया धर्मजयगढ़ से विधायक हैं, वो इस सीट से जीत की हैट्रिक लगा चुके हैं। दो हज़ार अठारह विधानसभा चुनाव में पार्टी ने उन्हें कई महत्वपूर्ण जिम्मेदारी भी दी थी। दूसरे दावेदार दयाराम ध्रुवे ने एन एस यू आई के पूर्व जिला अध्यक्ष रह चुके हैं। कई बार पार्षद का चुनाव भी वो जीत चुके हैं। दो हज़ार सत्रह में उन्होंने कांग्रेस का साथ छोड़कर जनता जोगी कांग्रेस का दामन थाम लिया था, लेकिन दो हज़ार अठारह में उन्होंने चुनाव के बाद फिर से कांग्रेस में वापसी कर ली थी।
फिलहाल वो रायगढ़ लोकसभा सीट से टिकट मांग रहे हैं। तीसरी दावेदार मेनका सिंह है, जो सारंगढ़ राजघराने से ताल्लुकात रखती हैं और पूर्व सांसद पुष्पा सिंह की भतीजी हैं। वो लंबे समय से पार्टी में जुड़कर सक्रिय राजनीति कर रही हैं। उन्होंने पहले भी विधानसभा चुनाव के दौरान चंद्रपुर से टिकट मांगा था, लेकिन उन्हें मौका नहीं मिला। अब ऐसे में रायगढ़ लोकसभा के लिए वो अपनी दावेदारी पेश कर रही हैं।
चौथी दावेदार हैं जयमाला सिंह, रायगढ़ राजघराने से ताल्लुकात रखती हैं। जयमाला पूर्व विधायक और राज्यसभा सांसद सुरेंद्र बहादुर सिंह की बेटी हैं। उनकी बहन उर्वशी देवी भी जिला पंचायत अध्यक्ष रह चुकी हैं। वहीं जयमाला सिंह भी अब सक्रिय राजनीति में शामिल होकर लोकसभा चुनाव में बतौर प्रत्याशी दावेदारी कर रही हैं।
रायगढ़ लोकसभा सीट में आठ विधानसभा सीटें आती हैं, जिनमें जशपुर, कुनकुरी, रायगढ़, पत्थलगांव, लैलूंगा, सारंगढ़, खरसिया और धर्मजयगढ़ शामिल हैं। जशपुर जिले की तीनों सीटें एस टी वर्ग के लिए आरक्षित हैं। वहीं रायगढ़ जिले की चार में से दो सीटें एस टी के लिए रिजर्व हैं। तो जाहिर है कि इस लोकसभा सीट पर आदिवासी मतदाता हार जीत का फैसला करते हैं। रायगढ़ संसदीय क्षेत्र में बेरोजगारी, प्रदूषण, कोयला खदान के आवंटन को लेकर ग्रामवासियों के रहवास का मुद्दा चुनाव में हावी रहा है। इसके अलावा दक्षिण पूर्व रेलवे के विस्तार का मसला भी चुनाव में प्रमुख रहा है। वहीं जंगली हाथी भी यहां बड़ी समस्या रही है। कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा भी ओडिशा से होते हुए रायगढ़ से होकर गुजरेगी। ऐसे में कांग्रेस इस लोकसभा सीट में बीजेपी के कब्जे को हथियाने की पुरजोर कोशिश कर रही है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। रायगढ़ से ये जानकारी आप तक पहुंचाई हमारे सहयोगी नरेश शर्मा ने। छत्तीसगढ़ से जुड़ी ऐसी तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए chhattisgarh tak. जय जोहार, नमस्कार।